बग्यापुर नामग गाउं में सुशीला नाम की एक लड़की रहती थी सुशीला एक गरीब परिवार से संबंध रखती थी सुशीला के घर में उसके माता पिता और एक छोटा भाई था सुशीला के पिता एक किसान थे वो अपने खेत में सबजियां बोते और उन्हें गाउवासियों को बेचते थे सुशीला के पिता जी का सबजी बेच कर घर का राशन पानी नहीं चल पाता था आखिर सुशीला का एक छोटा भाई भी तो था वो गाउव के ही विद्याले में पढ़ने जाता था सुशीला का घर खर्श ठीक से चल सके इसलिए सुशीला गाउव के बच्चों को डांस क्लास देती थी सुशीला को डांस करना बहुत ही पसंद था और उसकी इतनी लगन और मेहनत देखकर उसके माता पिता भी कुछ नहीं कहते थे सुशीला और उसके पिता दोनों के पैसे मिला जुला कर ही उनके घर का खर्ट चल पाता था एक दिन सुशीला की मा रजनी उसके पिता से बात करते हुए अजी सुनते हो हमारी बेटी सुशीला बड़ी हो गई है हमें उसकी शादी के लिए लड़का ढूनना पड़ेगा हाँ रजनी तुम बिलकुल ठीक कह रही हो हमें अब सुशीला के लिए लड़का देखने में जादा देर नहीं करनी चाहिए हाँ हम कल ही बिचौलिये से बात करके अपनी बेटी सुशीला के लिए किसी अच्छे लड़के के रिष्टे की बात करेंगे अगले दिन ही रजनी और उसका पती गाउं में बिचौलिया के पास जाते हैं अरे रजनी तुम आज यहां कैसे आ गई भाई साहब नमस्कार नमस्ते रजनी नमस्ते सरकुशलमंगल बताओ मैं तुम्हारी क्या सेवा कर सकता हूं हाई या बस हम अपनी बेटी सुशीला के लिए किसी अच्छे लड़के के रिष्टे के लिए आए हैं हाँ जी भाई साहब हम चाहते हैं ठीक समय के साथ हमारी बिटीया सुशीला की शादी हो जाए जी जी बिल्कुल ठीक बात कह रही हो तुम रजनी मेरे पास आया है एक लड़के का रिष्टा हम उस लड़के को सुशीला बिटीया के लिए देख लेते हैं अरे भाई साहब ये तो बड़ी अच्छी बात है आप उस लड़के के माता पिता से हमारी बेटी सुशीला की बात चलाओ ठीक है मैं कल ही उस गाँ जाओंगा मैं कल उस लड़के के परिवार से सुशीला बिटीया की बात करूँगा ठीक है भाई साहब, आप हमें अब आ गया दें जी, ठीक है, नमस्ते रजनी और उसका पती बिचॉलिया के घर से वापस अपने घर की तरफ लोट जाते हैं अगले दिन बिचॉलिया दूसरे गाउं जाकर सुशीला की बात करता है और लड़के वालों को सारी बात बताता है लड़के वाले भी सुशीला को देखने के लिए तयार हो जाते हैं देखते ही देखते, एक दिन वही लड़के वाले बिचॉलिया के साथ सुशीला को देखने आते हैं और सुशीला का उस लड़के के साथ रिष्टा पक्का हो जाता है और कुछी दिनों के बाद सुशीला की उधर शादी हो जाती है शादी के बाद सुशीला के ससुराल वाले सुशीला को बहुत परिशान करते हैं सुशीला के माता-पिता गरीब होने के कारण सुशीला के ससु सुशीला वालों को कुछ कह भी नहीं पाते थे। सुशीला भी अपनी ससुराल में बहुत परिशान रहने लगी। वो अपने सारे दुखदर्द अपने माता-पिता को भी नहीं बताती। एक दिन सुशीला की सास सुशीला से बहुत काम करवाती है और उसे खाना भी नहीं द मेरे माता पिता ने गरीब होते हुए भी मुझे आज तक भूखा नहीं रखा और यहाँ पर सब कुछ होने के बाद मुझे दो फक्त की रोटी ठीक समय पर नहीं मिल पाती मेरी तो ऐसी हालत हो गई है कि मैं अपने घर पर बता भी नहीं सकती ऐसे देखते ही देखते यह सुशिला के सस्राल वालों का रोज का हो गया था कि वो उसे खाना नहीं देते थे और वो भूखी रहती एक दिन परिशान होकर सुशिला ने ठान लिया कि वो अब यह अत्याचार और बरदाश नहीं करेगी वो अब पहले की तरह गाओं के लोगों को डांस सिखाएगी सुशिला अपने पती से डांस सिखाने की बात करते हुए सुनो जी मैं चाहती हूँ कि मैं पहले की तरह गाओं के बच्चों को डांस सिखाऊ ओ तुमने ये सोच भी कैसे लिया हमारे गर की बहु-बेटियां ये छोटे और गंदे काम नहीं करतीं अरी, डान्स तो एक कला है मैं कोई गलत काम नहीं कर रही हूँ मैं तो गाओं के बच्चों को एक कला सिखाने की बात कर रही हूँ तो आप धर पर रहो और घर का काम करो सुशिला ने तो ठान लिया था कि उसे डांस सिखाना है इतना सब करने के बाद भी उसके साससुर उसकी एक नहीं सुनते और उसे दो वक्त की रोटी भी नहीं देते चाहे कुछ भी हो जाए मुझे तो डांस सिखाना है सुशिला अपने पती की एक नई सुनती और गाउं की डांस अकेडमी में जाकर डांस सिखाने की बात करती है वहाँ की टीचर को सुशिला का डांस पसंद भी बहुत आता है और उन्हें एक डांस टीचर की आवशकता भी होती है तो वो तुरंत ही सुशीला को डांस टीचर रख लेते हैं सुशीला घर आकर अपने पती और ससुराल बालों को बताती है मैं आज गाउं की डांस एकेड्मी में गई थी मुझे वहाँ पर उन लोगोंने डांस टीचर रख लिया है उन्हें मेरा डांस बहुत ही पसंद आया यह छोटे काम नहीं करती क्या तुम वाकिफ नहीं हो इस बात से तुम नहीं जा सकती ऐसे डांस सिखाने इससे हमारे घर की बेजती होगी हम तुम्हे यह काम नहीं करने देंगे मा मैंने तो इसे कल बहुत समझाया था, पर ये छोटे घर की लड़कियां मानती कहां है, जादा ही इसे शौक चड़ा हुआ है डांस का, मेरी सारे गाउं में नाक कटवा के ही मानेगी जी डांस करना कोई गलत बात नहीं है, डांस तो एक कला है सुशीला के परिवार के इतना डाटने के बाद भी अगली सुबह सुशीला डांस अकेडमी पहुँच जाती है, सुशीला का ये कदम देख कर उसकी साज बहुत गुस्सा हो जाती है ये कल मुही चली गई अपना मूँ ठाकर नाचने गाउं में, ये हमारे खांदान की बेज़ती करवाईगी, ये औरत घर आये तो इसे मैं ऐसा कर दूँगी कि ये घर में भी इधर से उधर नहीं जा पाईगी गाउं में जाना तो दूर की बात है सुशीला की सास अपने बेटे को भड़काती है तुझे तेरी बहु संभालने में नहीं आ रही क्या, इतनी बत्तमीज होती जा रही है ये दिन बदिन इसे इतना समझाने डाटने के बाद भी ये मूँ उठाकर चली गई नाचने शाम को सुशीला अपनी डांस क्लास खत्म करके घर लोटती है और उसका पती और उसकी सास उसे बिना कुछ बोले पीपने लगते है सुशीला समझ जाती है कि डांस के चकर में उसका पती और उसकी सास मिलकर उसे मार रहे है मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ सुशीला बहुत चिलाती है परंतु उसे कोई बचाने नहीं आता क्यों, तुझे बहुत शोक है ना नाचने का मैं नहीं जाओंगी, नहीं जाओंगी अब मैं डांस करने मैं तो सिर्फ इसले जा रही थी कि मैं दो वक्त की रोटी अपने लिए खा सकूं या तुम मुझे खाना भी नसीब नहीं होता ये बात सुनकर सुशीला की सास और गुस्से में आ जाती है अच्छा, तुझे हम खाना नहीं देते ना, आप तुझे खाना मिलेगा भी नहीं सुशीला का पती मार मार कर सुशीला की टांगे तोड़ देता है और उसे खाना भी नहीं देता ऐसे ही देखते ही देखते सुशिला खाने के लिए तडप्पी रहती है और अपने ससुराल वालों से खाना मांगती है पर उसे खाना ना मिलने की बज़े से वो कुछ दिनों बाद मर जाती है तबी से सुशीला एक चुडैल बन जाती है और उसकी आत्मा उसके घर में भूंती है सुशीला की घर से हर समय घुंगरू की आवाज आती सुशीला की आत्मा जहां जहां भी चलती उधर उधर उसके घर में घुंगरू बचते सुशीला की मौत इतने बुरे तरीके से हुई थी कि उसकी आत्मा ने ठान लिया था कि उसकी आत्मा ने ठान लिया था कि अब वो उसके पती और उसकी सास को बहुत परिशान करेगी वो उन्हें मरने भी ने देगी और उन्हें बहुत परिशान करेगी एक दिन सुशिला की सास घर पर अकेली होती है और वो घर पर खाना बना रही होती है तब ही सुशिला की आत्मा उसकी सास के आगे प्रकट हो जाती है ये देखकर उसकी सास बहुत डर जाती है कोई है मुझे बचाओ कोई है बुडिया तुने मुझे बहुत परिशान किया है मुझे खाना तक नसीब नहीं होता था और अब मेरे मरने के बाद तु मटर पनीर बना कर खा रही है तु देखती जा में तेरा क्या हाल करती हूँ तु मौद के लिए तरसेगी और तुझे मौद भी नसीब नहीं होगी अरे नहीं मुझे से गलती हो गई सुशीला तु मुझे माफ कर दे सुशीला उसकी सास की एकने सुनती और उसके द्वारा बनाई गई सबजी गिरा देती है अरे मुझे कोई बचाओ मैं जल गई मुझे बचाओ पर घर पर तो कोई नहीं होता सुशीला की सास जली हुई हालत में घर पर एक जगा पड़ी रहती है कुछी देर में जब घर पर सब लोग आते हैं तो सुशीला की सास उन्हें सारी घटना बताती है पर अपर उसकी कोई नहीं मानता और ये बोलकर टाल देते हैं कि उसका वहम होगा ऐसी उनके घर में आए दिन गोष सुशीला कभी उसके पती को परिशान करती तो कभी अपनी सास को सुशीला के परिवार वाले अपने ही घर में डरे हुए रहते और सुशीला का जब जो मन करता वो उनके साथ वैसा ही सलूप करती जैसा उन्होंने उसके साथ किया था